नमस्कार आप देख रहे हैं जीऊभिन उस्तो वक्त हो गया है सुबा की ताजा बड़ी खबरों को जानने का तो उससे पहली यदि आप हमारे चैनल पना है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से तबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डाले आप त चुकाई है असल में सोना चांदी की उसकी गुणवत्ता का है या नहीं यहीं ख्याल रहता है लेकिन अब नए साल के आगाज के साथ आपकी यह दुविदा दूर हो जाएगी केंद्र सरकार एक जनवरी दोहजर बीस से सोने चांदी की आभुसनों की अनिवार हॉलमार करन नाम 2019 के मंगलवार को घोषना की जा चुकी है वाट मेर में कॉंग्रेस की जीत के हैड्रिक लगाते हुए फिर से बोड बनाने की तैयारी में है 15 वाडो में से कॉंग्रेस ने 33 पर जीत हासिल की है वहीं बीजेपी ने 18 और 4 वाडो पर निर्दलिये ने कपज़ा जमाया है सुप्रीम कोट में मराठा आरक्षन के खिलाफदारी अचकाव पर सुनवाई जनवरी 2020 तक तली महराष्ट में मराठा समुदाय के लोगों को सिक्षा और नौकरी में आरक्षन की कानूनी वैधता को सुप्रीम कोट में चुनोती दी गए सिर्ज अलात ने मंगलवार को इस मामले में सुनवाई की राजपाल भगत सिंग को स्यारी ने राज सरकार का पक्ष रखने के लिए पूर्व अटोर्नी जनलर मुकुद रोहतगी को न्युक्त किया था अब इस मामले के सुनवाई जनवरी 2020 में होगी आपको बता दे की आरक्षन के लिए मराठा समाज के संगर्स के बाद दिविन्थ फर्णवी सरकार ने मराठा समुदाय के लिए सिक्षा और नौकरी में 16 पर 30 आरक्षन की वेवस्ता कर दी थी हाई कोट ने आरक्षन की कानूनी वेधता को बरकरा रखा जी से सुप्रेम कोट में चुनोती दी गई है हाई कोट के फैसले के चुनोती देने वाली अच्काव के मुताविक फर्णवी सरकार ने 16 फिसदी आरक्षन देकर के सम्विधान पीठ की ओर से आरक्षन पर 53 फिसदी की सीमा का उलंगर किया था साथी आरोप लगा है कि राज़ितिक दबाव में समाजीक वह सेक्षनिक रूप से पिछा वर्ग आरक्षन के लिए कानून बनाये गया है CEBC आरक्षन कानून मराठा समाज की सिक्षा में 12 और नौकरी में 133 फिसदी आरक्षन देता है रेलवे मंतराले ने जल्दी 150 ट्रेनों के लिए बोलिया मंगाई है सुत्रों के मुताबिक रेलवे मंतराले 150 ट्रेनों के लिए दिसंबर महिने में विल्डिंग प्रक्रिया के तहत बोली मांग सकता है सुत्रों के मुताबे अगले साल की सुरुआत यानि की जनवरी में ही अहमदाबाद मुंबई रूट पर देश की दूसरी प्राइबेट प्लेयर ट्रेन चलाए जाएगी मुंबई अहमदाबार रूट प्राइबेट प्लेयर अपरेट रूट होगा जिस पर सुरुवात में ट्रेन आई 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 सिटी सी चलाएगी और बाद में इसे प्राइबेट प्लेयर को सोप दिया जाएगा आपको बता देगी देश की पहली कॉर्पोरेट ट्रेन लखनाव दिल्ली तेजस एक्सप्रेस है जिसमें फिलहाल आई आर सिटी सी चला रहा है बोड़ाफोन आईडिया और एयर टेल एक दिसमर से बढ़ाएगी मोबाई सर्विस के रेट वितिये संकट के मद नजर दूस एंचार कमपनी वोड़ाफोन आईडिया और एयर टेल ने एक दिसमर से मोबाईल सेवा की धरे बढ़ाने का फैसला किया है कर्ज तले दबे कमपनी ने यह गोशना किया है कि बोड़ाफोन आईडिया ने एक बयान में कहा है कि अपने ग्राहकों को गलोबल डिसमर एक्सपिरियेंस के लिए कमपनी 1 दिसमर 2019 से अपने टैरिफ के दाम पढ़ाएगी हाला कि कमपनी ने फिलहाल टैरिफ में प्रस्तावित बढ़ोतनी से जुड़ी जनकारी नहीं दिये भारती एरटेल ने कहा है कि कमपनी दिसमर से सर्विस के लिए रेट सुरू कर देगी ताकि विजनेस को पढ़ाया जा सके उन्होंने कहाए कि टेलिकॉम सेक्टर में काफी पुंजी की जरूरत होती है इसलिए इसमें लगतार निविस करना पढ़ता है इसी के मुताबिक एरटेल दिसमर में अपने टैरिफ बढ़ाएगी पाकिस्तानी मीडिया का दावा भारत के साथ सुरू ही डाक सेवा पारसल भेजने पर अभी भी प्रतिबंद है पाकिस्तानी पोस्ट की और से साथ पत्रों को भारतिय डाक अधिकारियों को मंगलवार की सामको अटारी बॉर्डर पर सौप दिया जाएगा और इतने खटपट के बाद भी यह बंद नहीं हुआ लेकिन अब भारत पाकिस्तान के बीच बढ़ते गतिरोध के बीच 27 अगस्त के बाद से भारत और पाकिस्तान के बीच डाक सेवा पूरी तरीके से बंद थी पाकिस्तान ना तो कोई पत्र भारत से स्विकार कर रहा था और नहीं पाकिस्तान से कोई पत्र भारत आ रहा था RBI के ब्यास दरे घटने के बावजूद महंगा हुआ आम आदमी के लिए कर्ज लेना भारती रिजर्बेंक द्वारा कर्ज सस्ता करने के बावजूद लोन लेने वाले को फाइदा नहीं मिल रहा है महंगाई दर और आर्थिक व्रिधी में गिरावट को ध्यान में रखा जाए तो कज दताओं के लिए ब्यास दर बढ़ रही है बिदेशी ब्रेकरेस कमपनी ऑफ अमेरिका मेरियर लिश ने एक रिपोर्ट में कहा है कि वेस्टेड एवरिस लेंडिंग रेट दर अप्रील से 0.08 फिसदी बढ़ी है आपको बता दे कि एकनोमिक ग्रोथ दर चालू वित वर्स में जून के तीसरी ती माही में 5 फिसदी रही है जो 6 साल का नियुतम अस्तर है पिछली ती माही से अर्थव्योंस्ता के भिमिन छेतरों की व्रिधी दर में कमी और किरावट देखने को आई है व्रिधी दर में आगे भी और कमी और किरावट आने की असंका है ममतब नर्जी के निसाने पर आए OVC बताया बीजेपी की बीटीम AIMM अधक्ष और मुसल्मानों के मुखार आवाज कहे जाने वाले OVC पस्ची मगाल की मुखमंत्री और त्रिमूल कॉंग्रिस की चीफ ममतब नर्जी के निसाने पर आगए है ममतब नर्जी ने पार्टी कारकरताओं के साथ बैठक में OVC की पार्टी का नाम लिये भी न कहा है कि मैं देख रही हूँ कि अलप संख्यकों के बीच कई कटर पंती है इसका ठीकाना है है ये लोग BJP की बीटीम है ममतब नर्जी के ये बैयान ऐसे वक्त में आया है जब OVC ने साफ कर दिया है कि पस्ची मगाल बिधान समा चुना में उनकी पार्टी अपने उमिद्वार उतारेगी BJP ने कहा है कि ममतब नर्जी को डर लगता है कि अलप संख्यकों की राष्टिती खास तोर पर मुसल्मानों के तुष्टी करन की राष्टिती उसको भारी पड़ रही है वीर सावरकर को भारत रत्न देने की सिफारिस मामले में ग्रिह मंत्राले का बड़ा बयान आया है चुनाओं के घोष्टना पत्र में BJP ने स्वतनता से नानी वीर सावरकर को भारत रत्न समान देने का वादा किया था लोग सभा में इस समद में पूछे कि एक सवाल पर सरकार ने अपने प्रतिक्रिया दी है टाटा स्टिल पर भी सुस्ति की मार तीन हज़ा से जदा करमेचारियों के करेगी चटनी टाटा स्टिल अपने यूरोपियन ओफिस से तीन हजार से अधिक लोगों को नवकरी से निकालने की योजना मना रही है कमपनी ने सुमार को कहाए कि अतरिक्त अपूर्ती, कमजोर, मांग और उच लागत के चलते कमपनी ऐसा करने को मजमूर है समचार एजेसी रिटर के सुत्रों के हवाले से बताया गया है कि टाटा समू के यूरोपिये मुख कारकारी हेनरिक एडम ने पहले ही आकड़ा दे दिया था कि कमपनी जल्द यूरोपिये बजार से नौकरी में कटवती कर सकती है टाटा ने एक बयान में कहाए कि वो अपने यूरोपिये परिचालनों में तीन हजार से अधिक करमचारियों की संख्या में कटवती करके अपनी परफॉर्मेंस में सुधार करना चाहती है भारतिये कमपनी टाटा इस्टेल जिसमें अपने यूरोपिये कारोबार को मजबूत करने के लिए जून में एक परिवर्दन कायकरम सुरू किया था सुप्रीम कोट का बड़ा फैसला पार्किंग से चोरी हुई गाली तो होटल को करनी होगी भरपाई सुप्रीम कोट ने अहम फैसला देते हुए कहा है कि होटल अपने करमचार या खितमतगार के जरिये पार्किंग में लगाए गए वाहन के चोरी होने के लिए अपने महमान या विजिटर्स को अपने जोखिम पर उपनियम की आड़ से मुआपजा देने से इनकार नहीं कर सकत है कोट ने कहा है कि ये साबित करने का दारोमदार होटल पर है कि पार्किंग में खड़े वाहन को हुआ कोई नुकसान उनकी लापरवाही से नहीं हुआ है उसने कहा कि होटल में वालेट पार्किंग की सुविदा उस पार्किंग सुविदा से विपरित है जिसमें माली की जिम्मदारी होती है कि वाहन को खड़ा करने के लिए उपयुक्त अस्थान ढूड़े उसे सही तरीके से खड़ा करे और लोटाए और पारकिंग का टोकन या पर्ची दिखा करके वाहन को ले जाए नैमूर्ती इस संत नोगदर और नैमूर्ती अजय रस्तोकी की पिठ ने कह कि होटल का मालिक अपनी लापरवाही के लिए जिम्मदारी से बच नहीं सकता है काला पानी पर नेपाल के दावे में कितना दम चीन क्यूं दे रहा सा नेपाल की अकबार में इन दिनों काला पानी बिवाद को ले करके भारत के विरोध से भरे पड़े हैं नेपाल का काना ह कि भारत जब जस्ती उसके काला पानी इलाके पर अपना कपजा दिखा रहा है इसे लेकर के वहां लगतार परदसन भी हो रहे है इतना ही नहीं अब इसे लेकर के सरकार भी हरकत में आ गई है लेकिन अगर इतिहास और तैथ्यों के बारे में बात करें तो काला पानी का मामला नकेवल उल्जा हुआ है बलकि इसे लेकर के अस्पस्टता भी नहीं हो रही है। और इस मुद्य को हावा मिल रही है। अगले मुकेस अंबाने के अगुआई वाली कमपनी ने 9 लाकड रुपे मार्केट कैप के निसाने को पार किया था। इसको बता दे कि अमेरिकी बैंक के मुताबिक रिलाइंस अगले दो सालों में 200 बिलियन डॉलर मार्केट कैप को हासिल कर लेगा। बैंक के मुताबिक रिलाइंस पहली कमपनी होगी जो इस लक्ष को हासिल करेगी। आज का मार्केश को चन आचका है तिरंगा जहन्डा की लंबाई और चोड़ाई किस अनुपात में होती है।